Hello everyone, welcome back to this channel and thank you so much for joining me. आज का हमारा टॉपिक है बहुत ही यूज़फुल Essential Oil का, जिसे आप हेयर और स्किन दोनों के लिए यूज़ कर सकते हो। ये बहुत ही बेनिफिशियल इफ़ेक्ट देगा और ये स्पेशली जिनकी Oily skin है, जिनकी Oily scalp है, वो यूज़ कर सकते हैं। तो आज हम बात करते हैं Tea tree Essential Oil की, जो आपको बोथ स्किन एंड हेयर के रिलेटेड जो भी आपको रेमेडी करनी है आप इससे कर सकते हो। और अगर आपके हेयर्स में डैंड्रफ की प्रॉब्लम है तब आप इसे यूज़ कर सकते हो। और अगर आपकी स्किन पे पिंपल्स एक्ने की प्रॉब्लम है तब आप इसे यूज़ कर सकते हो। ये आपकी स्किन को बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट प्रोवाइड करेगा। तो इसकी टेन एम एल की बोतल आपको बहुत ही इजीली अवेलेबल हो जाती है, छोटा सा Essential Oil, और ये काफ़ी टाइम तक आप इसे यूज़ कर सकते हो। और, और इसे आपको ज़्यादा क्वांटिटी में भी यूज़ नहीं करना होता है, बिल्कुल थोड़ी सी क्वांटिटी में आप इसे यूज़ कर सकते हो। अपनी किसी और क्रीम या Essential Oil या कैरियर Oil के साथ इसे मिक्स करके ड्रॉप्स की कुछ ड्रॉप्स ही आपको मिक्स करनी है, देन आप इसको अपनी स्किन पे और हेयर पे यूज़ कर सकते हो। ये आपकी स्किन को प्यूरीफाई करता है, कंट्रोल करता है, एक्स्ट्रा Oil जो सीबम आपकी स्किन से प्रोड्यूस होता है उसे ये कंट्रोल करता है और प्रिवेंट करता है एक्ने को। आपके जो एक्ने है, जो पिंपल्स है, उसे कम करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है और जो कोई भी बैक्टीरिया आपकी स्किन में है उसे किल करने में ये काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। आपके जो हेयर में डैंड्रफ है उसे फाइट करता है, आपके हेयर्स के फॉलिकल्स को स्ट्रेंथ देता है ताकि वो और ज़्यादा ग्रो करें और हेल्दी हेयर आपको प्रोवाइड करने में ये हेल्प करवाता है। और आपको इसे किसी भी, अगर आप स्किन के लिए यूज़ कर रहे हो, अगर आपकी Acne Control के लिए यूज़ कर रहे हो तो आप इसे एक से दो ड्रॉप यूज़ कर सकते हो। और एक चम्मच जो भी आप कैरियर Oil, आमंड Oil या कोई भी आप अपने हेयर के लिए जो भी यूज़ करते हो उस Oil में इसकी एक से दो बूंदें मिक्स करके देन आपको इसे अपने स्कैल्प पे मसाज करनी है। और ऐसे ही आपको अपनी स्किन के लिए भी करना है, एक से दो बूंदें आपको मिक्स करके इसे आपको अपनी जो हेयर पे है या स्किन पे है उसे यूज़ करना है। इसे आपको डायरेक्टली यूज़ नहीं करना है, आप कोई भी कैरियर Oil या जो भी आप यूज़ करते हो उसमें इसे मिक्स करने के बाद ही आपको इसे यूज़ करना है। और हमेशा आप इसके लिए पैच टेस्ट पहले कर लें, किसी चीज़ में डिल्यूट करने डिल्यूट करके और इसकी एप्लीकेशन थोड़ी सी आप लगा के देख लें ताकि आपको अगर कोई भी इससे परेशानी है या कोई भी इचिनेस वगैरह होती है तो आप इसे ना यूज़ करें। इसके लिए ही आपको सबसे पहले अपना जो पैच टेस्ट है उसे ज़रूर कर लेना है और आपको इसे ज़्यादा भी यूज़ नहीं करना है। तो इस तरह से आप इसके करेक्टली जो भी है यूज़ करने का आप इसे यूज़ कर सकते हो।
और आपको इसे कैसे स्टोर करना है, किसी भी कूल जगह पे, ड्राई प्लेस पे आपको इसे आप इसे स्टोर कर सकते हो, रेफ्रिजरेटर में स्टोर कर सकते हो। और आप अगर इसे डायरेक्ट सन लाइट में रखते हो तो वहाँ पे आपको नहीं रखना है, जहाँ पे बिल्कुल थोड़ी सी रोशनी कम आती हो वहाँ पे आप इसे स्टोर कर सकते हैं। और आप इसकी जो बॉटल है उसे ज़्यादा टाइम तक ओपन ना रखें और इसकी जो फ्रेगरेंस है, जो इसका जो मेन जो इंग्रेडिएंट होते हैं वो फिर जो है वो ख़राब होने की जो संभावना है वो ज़्यादा हो जाती है, तो इस वजह से आप इसे ओपन ना रखें। तो ये जो आपके माइंड में काफ़ी क्वेश्चन रहेगा कि ये एक्सपायर भी हो सकते हैं, तो ये एक्सपायर नहीं होते हैं। इसकी जो क्वालिटी है वो डिमिनिश हो जाती है, जैसे कि इसकी जो फ्रेगरेंस होती है नेचुरल वो फेड अवे हो जाती है, ऑक्सीडाइज हो जाती हैं ये। तो इस वजह से आपको जो है इसे यूज़ करना है। तो इसीलिए इसकी जो बॉटल है वो छोटी तैयार की जाती है ताकि आप इसे यूज़ कर सकें, देन आप दोबारा से परचेज़ कर सकें, क्योंकि काफ़ी टाइम तक रखे हुए भी इसका जो थोड़ा थोड़ा असर है वो हटने लग जाता है, फिर उसका हमारी स्किन और हेयर पे कोई भी हमें बेनिफिट नहीं मिल पाता है। तो इस वजह से आपको इसे यूज़ करते रहना है। और ये आपको काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में ऑनलाइन परचेज़ करेंगे आप तो आपको मिल जाएगा। ऊपर आई बटन में आपको वीडियोस मिल जाएंगे, आप वहाँ पे भी वीडियोस को चेकआउट कर सकते हो। और ये कोल्ड प्रेस्ड Oil होते हैं, पैराबिन फ्री है, फ्रेगरेंस फ्री है, मिनरल Oil फ्री है, तो आप इसे डेफिनेटली ज़रूर यूज़ कीजिएगा अपने हेयर और स्किन के लिए। और अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी यूज़फुल लगती है तो अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ इसे ज़रूर शेयर कीजिएगा। और वीडियो को अच्छी लगती है तो उसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। And thank you for watching.